आकाश्वानी दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेश फोनिंकारिक्रम रेडियो डॉक्टर बदलता मौसम और बहुत सारी परेशानियों का आना बड़ों के साथ साथ छोटे बच्चों का वीख हो जाना यह कहें कि बदलता मौसम छोटे बच्चों के लिए खास दोर पर लेकर आता है बहुत सारी परेशानिया तो आज के रेडियो डॉक्टर में हम इसी विशेपर बात करेंगे बच्चों के भीतर हेल्थ प्रॉब्लम्स क्या क्या हो सकती है किस तरह से उनका निदान किया जा सकता है और किस तरह से हम छोटे बच्चों का भचाव कर सकते हैं यह सब जानेंगे हम आज की रेडियो डॉक्टर में आज की हमारे एक्सपर्ट है डॉक्टर रोशन जो और यदि आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं, कोई आपकी क्वेरी है, तो आप हमें वाटसएप पर सकते हैं, हमारा वाटसएप नमबर है 9868107070, रॉक्साब इससे पहले कि हमारे लिसनर्स के मेसेज़िस आने शुरू हो, बदलता हुआ मौसम आता है, तो बच्चों के किस तरह की health problems basically लेकर आता है, थोड़ा इस पर आप प्रकाश डालेंगे, तो हमारे जो लिसनर्स हैं, उन्हें अपने सवाल भीजने में थोड़ी सी आसानी होगी, बदलता मौसम जिसे भी ठंड का मौसम है, तो उसके हिसाब से हम देखें, तो बच्चों में मौसकों मनिलन लूज मोशन, डायरिया, स्टमक फ्लू ऐसे चीज़ें को मौस कॉमन चीज़ें हैं, तो बहुत सारी स्वास्यसंबंदी परेशानियां हो जाती हैं छोटे बच्चों में खासता और पे सांस की बिमारी, सर्दी जुखाम, बुखार और सांसात नोस का बहना यानकी नाग ब परेशानी से आप परेशान हो रहे हैं या आपका बच्चा जूच रहा है तो आप मेसेज कर सकते हैं 98681070705 जहां या सही धूप चाहों से भरा हुआ कुछ बदलता हुआ पिछले कुछ दिनों में मौसम ने एकदम से बदलाव और ज्यादा महसूस किया है हम लोगों ने टेंपरेशर काफी कम हुआ है तो इस दोरहां डॉक्साब मैं यही जानना चाहूंगे कि जब टेंपरेशर बदलता है तो बेसिकली जो बच्चे होते हैं उनमें एकदम से क्या वजय होती है कि उनका उनकी बॉडी टेंपरेशर चेंज हो जाता है और वो परेशान होना बाद होती है क्या वजय होती है जब टेंपरेशर चेंज होता है कम होता है था हमें बच्चों को उसी हिसाफ से उसका कपड़ा पिनाना चाहिए सबसे पहली चीज तो यह है बोडी को प्रपरली करें या फिर कुछ सीजन चेंज होने से अगर किसी को सर्दी जुकाम हो रहा चाहिए स्टार्ट यहीं से होता है कोई भी बीमारी आपको हैंड वाश हमेशा प्रपर करना चाहिए खाने से पहले उसके बाद सर्दी जुकाम है तो इसको ट्रीट करवा फिवर है तो दिखाओ और अपने मन से को इलाज ना करो मेरा यह कहना है सारे लिस्टनर को कि आप जाकर दोक्टर को दिखाएं अपने मन से यह कि रिस्प्रेटरी प्रॉब्लम है को सांस की तकली पैतम ने ने बुलाइशन सुरू कर दिया या को दवाई देनी सुरू कर दिया वो चीज़े नहीं करनी है आप उसको दिखाएं या दो तीन दिन में जैसे कॉमन फ्रू होता है दो तीन दिन में फिवर कॉफ ठीक हो जाना चाहिए लेकिन उसके बाद अगर कोई प्रॉब्लम रहती है या पसिस्ट करती है तो आप हो जाकर दिखाना है और उसके बाद दवाई लेगी है तो डॉक्स्टर आप यह जो दो तीन दिन का जो आपने जैसे टाइम बताया तो क्या यह सभी बच्चों के लिए अप्लिकेबल है या जैसे जो बहुत छोटे बच्चे हैं उन्हें जैसे ही सर्दी जुखाम की प्रॉब्लम होती है या सांस लेने में दिक्कत होती है तो उन्हें तुरन डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए अगर बिलकुल छोटे बच्चे हैं जैसे आप इंफेंट की बात करें जो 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 खाना पीना चोड़ देते हैं जिसके वज़े से प्रॉब्लम बढ़ जाती है तो हम अगर खुझ से उसको हैं तो ठीक है नित हमें इमेडियेट अटेंशन देना चाहिए और जो रिखाना चाहिए और जो रिस्प पिर नाख बेहना चाहिए और फार फिर हाइगर फीवर होना तूह अमें देखना जैसे नाग बंद है तो हम नाख नíजलGM डॉप बालकर के क्लियर कर सकते हैं या नाग बेह Annajopeta का तुसके अपनी ज्चे हां इंटियलर्जिक्ड कर सकते हैं ऐ कंडिशन में आपको दिखाना हो सकता हो निमूनिया या किस चीज का इंडिकेशन हो कि अनुप कुमार रांग्ची से लिख रहे हैं उनका कहना है मेरा बेटा नाइंटीन इयर्स के है और कफ कोल्ड फीवर है प्लीज बताये किस तरह से रिलीफ मिले जो कौफ कोल्ड फीवर है जनरली किसी को सीजन चेंज होने से भी हो जाता है जैसे आप किसी को जो StressEE को मोसं चेंज होता है जैसे हम घरमी से तंड की तरह थो हुक्षी उस समें हो जाता है किसी को सर्दी जूप तो उस समें हो रहा है तो आप कोई ंति औरी जो 실 Believe कोई चीज मास्क लगा के घुमना या मिटी से लर्जी होती है मतलब इस अगर फीवर ना हो तो बिल्कुल और पॉल्यूशन तो दिली में रहते हैं तो मुस्ट कॉमन कॉल्यूशन भी जो की खांसी है तो ठीक नहीं हो पारा लोगों का जल्दी बिल्कुल तो सर जैसे खांसी इस बार बिल्कुल ठीक नहीं हो पार लगातार मतलब एक बार यदि आपको फीवर है या खांसी हो गई है तो काफी लंबे समय तक उर तो उसका क्या रीजन है तो पॉल्यूशन है या कोई और रीजन भी है पॉल्यूशन तो मुस्ट कॉमन रीजन ने पहले सा होता नहीं जो में और आप देखते होंगे कि जो मुस्ट कॉमन कोल्ड होता था था थी डेज में ठीक हो जाता था लेकिन आज के टाइम वो पर्सिस्ट कर रहा है और काफी लंबा चल रहा है इसका रीजन को एक्स्प्लें नहीं कर सकते हैं मुस्ट कॉमन पॉल्यूशन ही है और जो मैंने बताया था वह आपको करना है मिसा फीवर हो कहां सी कुछ भी हो एटेंशन दो देरे देरे चला जाए आपने अभी इसी बात में इक बताया डी हाइड्रेशन उससे पहले जो आप ने बताया था तबी भी तो सर्दियों में खास मतलब ऐसा क्यों है पानी का कमी न होना चाहिए कम नहीं होना चाहिए जैसे गर्मियों में बहुत ज्यादा कमी रह जाती है उस तरह से नहीं होना चाहिए तो हमारे साथ आज है डॉक्टर रोशन कुमार चाइड़ स्पेशलिस्ट से और आज जुड़े हैं हम छोटे बच्चों में कॉमन हेल्थ प्रॉब्ल तक और पहुचा है लिखने वाले हैं ये सचिन घारत मलाठ मुंबई से कहरें हाव तो मैंटीन इम्मुनिटी ऑफ चिल्डरन वाइल चेंजिंग वैदर बच्चों की इम्मुनिटी कैसे बढाएं इस बदलते हुए मौसा में इम्मुनिटी बढाने का कोई मेडिसीन नहीं होता मार्केट में बहुत सारे इम्मुनिटी बुस्टर्स हैं अगर आप चाहुत वो ले सकते हो लेकिन मैं तो हमेसा यह बोलूंगा कि अच्छा खान पान अच्छे से रहना अच्छा अपना ध्यान रखना अच्छे हाइजीन मेंटेन करना हैं वाश करना बाहर नहीं खान कोई आपको क्रोनिक डिजीज हो तो उसकी बात हम नहीं कर सकते हैं आप सुन रहे हैं विशेश फोन इंकारिक्रम रेडियो डॉक्टर आज का हमारा विशे है चोटे बच्छों में स्वास्ते प्रॉब्लम से खास और बदलते हुए मौसम के समय और यदि आप कोई भी सवाल कोई भी क्वेरी आपकी है और आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारे आज के एक्सपर्ट हैं डॉक्टर रोशन कुमार चाइ एक शुन्ग् anवार में सा शुन्हां डॉक्सब्स प्रजय प्रयर पति गुरुग्राम से पूछ रहे हैं कि किसी भी बच्चे में नी मोनिया होने का क्या कारण हो सकता है मुनिया होने के बहुत कारण है जाता हूं कि हर संस की प्राल्म को आप निमोनिया ना बोले जैसे fever, cough, cold होता है, लोगों पेमित है कि वो आते हैं वो बच्चे को pneumonia हो गया, सांस तेज ले रहा है, तो वो pneumonia नहीं होता, pneumonia के भी बहुत सारे classification है, कि हमें कैसे pneumonia को grade करना है, जैसे किसी को cough, cold, या फिवर है, तो वो flu हो सकता, एक simple cough cold fever के साथ और जब कभी जैसे बच्चों की नाक बंद होती है चोटे बच्चों में तो उससे भी सांस की गती हमारी तेज हो जाती है तो लोगों लगता है बच्चा हमारा उसका चाती बाहर के तरफ जा रहा है बार-बार हो रहा है तो वह बीग pneumonia है लेकिन वह नुज ज जाता है कितनी ज्यादा respiratory rate ज्यादा है साथ में fever है cough cold है बच्चा सिक है या कुछ खापी ने रहा है तो वह severe pneumonia के तरफ जाता है तो वह pneumonia के symptoms है बागी pneumonia होने के chances किसमे होते हैं यह question है तो बता दू कि pneumonia जनरली उस बच्चे मोता है जैसे जो premature बच्चे होते हैं जल्दी होने के chances जो पहले हैं समय से पहले पैदा हो गए हैं दूसरा है जो बच्चे जिसको बार बार होती है जैसे अस्थामा है या इसी प्रॉब्लम है उनको भी pneumonia होने के chances होते हैं और अभी रिसेंटली कोविट के बाद किसी को भी pneumonia हो जा रहा है और निमॉनिया हो जा रहा है तो उसको इसको मुझत यह है अब निमोनिया को ट्रीट हम जनरल दिखाना है डॉक्ट निमोर की दवाय उसे ठीक कर दें तो सर नेबुलाइजिशन कब किया जाता है और नेबुलाइजिशन के लिए मैं बता दू नेबुलाइजिशन अपने से नहीं करना चाहिए घर में कभी जनरली पर डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए इसको रिक्वार्मेंट है भी किनी जब चेस्ट की हम स्टेतोस्कोप लगा के सुनते है तब हम डिसाइड करने इसको नेबुलाइज करना है या नहीं करना है कुछ क्या करें तो नेबुलाइजिशन के लिए मैं सोच पहले यह सला दूगा लों को कि आप एक बार दॉक्टर को दिखा लें इसकी रिक्वार्म को निमोनिया है आप पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें और यदि डॉक्टर कहते है तो ही नेबुलाइजिशन की तरफ जाएगे और दरवाइस अपनी तरफ से ऐसा कोई भी काम करने की कोशिश बिलकुल ना करें एक और मेसेज आया है लिखने वाले कौन है यह है मनुहर ला को पेरेंट्स ही आने डाल सकते हैं आगे इनोंने यह भी लिखा है कि आजकल की बच्चे जो है उन पर मौसम का प्रभाव जैसे जल्दी पढ़ता है चुकि वो बाहर का खाना ज्यादा खाते है जैसे जंक फूट की तरफ उनका ज्यादा होता है तो क्या जंक फूट का भी बदलते मौसम में हेल्थ के ओपर कोई फेक्ट बड़ता है जंक फूट काते हो या पैकेज फूट काते हो उन सब में कुछ ने कुछ जला होता है जिससे वो सेफ रहे इसलिए वो हमारे आपके हेल्थ को तो ऐसे ही कम कर देता है आप क्यूम्निटी को घटा देता है लिख दिया जाये तो मुझे लगता है जंक उससे बैटर कुछ नहीं है सुष्मा लिख रही है इन्होंने कहां से लिखा है सहारनपूर से इन्होंने का मेरी ननत को टाइफाइड हुआ था और उसके बाद से लगातार खासी हो रही है जो बंद ही नहीं हो रही क्या करूं टा Wallace से खासी का देख रही का खासी का के और क hyvmed को यर रही होँ एक आप अपने नंत की एक लिखे रही है तो यदि वो चिल्रन में आती है और बच्चों में आती है या बड़ों में भी आती है तो भी आपको डॉक्टर से कंसर्ट करना चाहिए डॉक्टर दीपक कुमार वडोधरा गुजरात से पूछ रहे हैं मेरे बच्चे बच्चों को frequent cold रहता है एक की उम्र है आच साल और दूसरों की उम्र है दस साल प्लीज एडवाइस मैं क्या करो फ्रिक्वेंट cold किते दिन में यह तो कुछ ने लिखा है बटिनों ने लिखा है कि frequent cold है और आठ और दस साल के इनके दो क्चे है फ्रिक्वेंट कोल्ड के लिए आप एंटी अलर्जिक यूज कर सकते हैं या फिकफ कोल्ड के लिए सिरफ या कुछ भी ऐसा दिखे दिन और कोई कौज है तो वह हमें रूल आउट करना पड़ेगा दिखा किया डॉक्टर जैसे कि अभी हमारे एक लिसनर ने पूछा भी था खान पान का बदलते मौसम में क्या मतलब खास बैनिफिट है बच्चों के लिए चुकि यह आपने भी बाना की बच्चे कुछ भी खा लेते हैं और हम हर जगा उन्हें नहीं संभाल सकते तो लेकिन यदि हम शुरू से इस तरह की आदते बच्चों में डालें कि वो किस तर कि दराएों कल बच्चों में ऍक्षिट हो इस मिल्क प्रडक्त थे एक में फूरू HI profess एक वेज़िपार में इस चार पार्ट में आपको ृअ किसी भी फॉंप कर सकते हैं लेकिन बदलते मौसम में कासओर पे सृति लगने पर शेरीम को गरम लखने में जिए इम्मुनिट जैसे वाइटमीन सी भी इम्मुनिटी बुस्टर का काम करता है तो आप वाइटमीन सी यूज कर सकते हो और मल्टि विटामीन दे सकते हो यह सब कर सकते हैं तो इसे कुछ लोग कहते हैं कि इन्हें ड्राइफ फूट्स ज्यादा खाने चाहिए ऐसा वह भी फूट्स के पार्टी चोटे बच्चे कई बार बता नहीं पाते कि उन्हें क्या तकलीफ है सर्दी जुखाम बुखार ये तो हमें समझ आ जाता है लेकिन क्या इनके अलावा कोई तकलीफ है या वो किस पतर है कि परेशानी से जूच रहे है क्या इसका भी कोई तरीका है कि पता चल सके सबसे इंपोर्टेंट है चोटे बच्चों में कि चोटे बच्चे एक्टिव नहीं रहते हैं उनके एक्टिविटी बिल्कुल जीरो हो जाती है ये फर्स्ट साइन है बच्चे के बिमारी को जज करने कि मदर के लिए अगर कोई ब्रेस्फिट पह चाहिए ब्रेस्फिट ल लग जाए लेकिन जो सिक चाहिड होगा फीवर डाउने के बाद भी नहीं कहले तो क्या उनके वैवार में भी कुछ और फर्रकाता है बिल्कुल सबसे इंपोर्टिन है उनके बंद हो जाएगी विल्ले बच्चा हाथ पर चला रहा था चेल रहा था लेकिन बंद हो गया बि उसकी हमेशा कराए उसको आप चुपने करा पा रहे हो फीड करके भी फीड ने ले पा रहा यह चीज आपको जज़ करने पड़ी बच्चे तो यदि आपका बच्चा भी कुछ इस तरह की परेशानी से जूच रहा है और आप उसे समझ नहीं पा रहे हैं कि वो किस तरह की तकलीफ में है तो आप हमें मेसेज कर सकते हैं अपना सवाल हमसे साजा कर सकते हैं 9868107070 पर आज का हमारा विशे हैं बदलते मौसम में बच्चों के उपर बच्चों पर स्वास्य संबंधी परेशानिया और आज के हमारे एक्सपर्ट हैं डॉक्टर रोशन कुमार चार्ड रेडियो डॉक्टर में हमारे साथ उपस्तित हैं डॉक्टर रोशन कुमार चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं और आज का हमारा विशे है कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम्स इंचिल्रन डॉरिंग चेंजिंग वैदर तो यदि आपका भी कोई सवाल है कुछ आप पूछना चाहते है तो आप हमें वाट्सेप कर सकते हैं हमारा वाट्सेप नंबर है नौ आट छे आट एक शुने साथ शुने साथ शुने साथ शुने डॉक्साब बहुत सारे सवाल हम तक पहुंच रहे हैं लेकिन ज्यादा तर जो हमारे लिसनर्स है वो खान पानी से रिलेटेड पूछना च यह यह नहीं है मैं तो यही पूलूँगा कि कोई बीचीज ज्यादा ना करें आप अगर आपके बच्चे ले लेते हैं तो ठीक है इनका मुझे ज्यादा कुछ आईडिया नहीं है यह अपने आप से ज्यादा कोई भी नुसका ना आजमाएं चुकि बच्चों के उपर वो बहुत कुछ नहीं बता सकता और बच्चा पी ले रहा है यह बहुत बड़ी बात है और सर जैसे कि आपने अभी निमोनिया के बारे में बताया था यहां मैं आपसे यह भी जाना चाहूंगी क्या निमोनिया से रिलेटेट कोई वेक्सिन है हमें बच्चों को देनी चाहिए का शरीष यह दो शरीए में इंद्या इन को लगाती है एवनकियोंनिया नहीं होंगने ज्टी डिश्ट्र करने एक टर्पन-पाक्ष्ट्र यहत्व पर ऊजितने हैं वह करें नावगनेशन को लगताँ तो यह यह जो पिनन घर के मिलंगने सब्सर आता है हम लोग सकते हैं में बहुत बड़ा रोल है इसलिए निमोनिया से बचने के लिए हमें वेक्सिनेशन भर बच्चों का कराना चाहिए निमोनिया किस एज ग्रूप पर लगता है बतलब सुरू में जैसे बच्चा जैसे पैदा होता है तो 6, 10, 14 विक्स पर लगता है फिर उसके बुस्टर डोज लगते हैं बाद में ठीक है ने डीपीटी या उसके साथ जी जी तो वो आपको टाइम पे जाके वेक्सिनेशन कार्ड बनाता है अर बच्चे का आप जहां कहीं भी रिजिस्टर हो वहां जाके अर बच्चे का लगवाएं और जिस बड़े बड़े लों का तो बात ही नहीं बड़ों को भी बता सकते हैं जो इस वक्त बहुत सारे हमाई लिसनर्स ऐसे भी होंगे जो बच्चों के साथ-साथ खुद भी इस तरह की समस्या से चूच रहे हैं जो क्रोनिक डिजीज है जिनको जिसे कौनिक रिस्परेटरी प्रॉब्लम्स है अस्तमा है उनको निमोनिया बड़ा भी फर्क पड़ता है कि यदि उनके अनुवांशिक की पेरेंट्स में है या ग्रैंट्पेरेंट्स में है तो क्या उससे भी कुछ रिलेशन है बच्चों को जल्दी परेशानी होने का ऐसा नहीं है जनली बच्चों में मदर के तरू या फाद तरू निमोनिया तो वो आ सकता है तो उसमें निमोनिया के बहुत सारी चीज़ें के प्रावल्लम होती है तो आज हमारे साथ जुड़े है डॉक्टर रोशन कुमार यदि आपके भी कोई क्वेरी है तो आप हमें लिख सकते हैं कहां पर जी हां 9868107070 पर आप सुन रहे हैं विशेश फोन इन कारिकरम रेडियो डॉक्टर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत प्रोग्राम है रेडियो डॉक्टर और आज का हमारा विशे है बच्चों में स्वास्ते संबधी परेशानिया बदलते हुए मौसम में रोख साब एक मेसेज आया है लिखने वाले हैं ओजस्वीर नई द टॉंसल्स हैं और इसी की वज़े से काफ है उन्होंने ये भी बताया है कि जो टॉंसल्स होते हैं वो नॉर्मली छोटे होते हैं 14 साल की उम्र में लेकिन मेरे केस में ऐसा नहीं है तो प्लीज सजेस्ट करी क्या नेबुलाइजेशन से मेरे कफ में कुछ हेल्प मिल सकती है जो टॉंसल्स की बात कर रहे हैं जनरली जो टॉंसल्स होता है इसमें टॉंसल्स की साइज बढ़ जाते हैं या फिर इंफ्लमेशन होता है उसका तो उसमें हाइग्रेट फीवर होता है सबसे फर्स सिम्टम सिर्फ ड्राइकॉफ नहीं होता है तो मुस्ट कॉमन कॉज ऑफ और विएक एनके केस में मुझे एलर्जी की प्रॉलम लग रही है जो कि इनको होता है या फिर जान्योसइटिस विए ठीक हो सकता है तो तो वह एलर्जी प्रॉबम के लिए वह ट्रीट करें टॉंसिलाइटिस में हाइग्रेट फीवर सबसे पहला सिम्टम्स होगा अगर वो टॉंसिलाइटिस है किसी को इनो ने दिखाया हुआ है एक्जामीन करके बता रहे हैं तो आप उसके लिए एंटिबाइटिक लो 10 डेज के लिए ठीक हो जाएगा तो मुझे लगते है ओजर सापको ये अपने सवाल का जवाब बिलकुल मिल गया होगा और अग्सब जैसे कि आपने बताया है साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है उसी तरह से कुछों साइनोसाइटिस कई बढ़ जाता है तो क्या वही अस्तमा का रूप लेता है या तह्मा का साइस बेलेशन ही जो आपके साइनस होते है यो की हेड में या चीकS के उनदर जो है सानस अते हो फोस्ते है फो प्रॉपर जो आप सांस लेते वाकिसे तुडू और क्लिए नहीं होता फिर अपको मौत ली है डिक होता है सर्दी जुकान बारा बार होना घला इस तरह कि परीशान की tack आए और तक हैं? जो बड़े पच्चे होता पजिए आपको बता सकते है, période जनीरलिक करणा ही कह मैं कंहों अचार Lily C. , यशे अस्थमा के अभी हमने बात की तो इस्थमा भी मौसम में थोड़ा सा सीवयर हो जाता है, इस तरह की समस्या हां तो उन्हीं क्या करना चाहिए, किस तरह से वो अपने आपको बचा सकते हैं। दॉक्टर को दिखाएं और प्रॉपर ट्रीटमेंट कर रहे हैं और यह कभी ना सोचें कि जो बच्चे हैं उन्हें हम ने बॉलाइशन या इनलर देंगे तो बच्चों का इमिडिएटली ग्रोथ कम हो जाएगा कुछ लोगों में ऐसा मित होता है जो कि गलत है अगर बड़े बच्चे हैं या 5-6 तक जो की ने बॉलाइशन यूज कर सकते हैं तो उनको सपेसर से देंगे तो ज्यादा एफेक्टिव होता है बच्चे अच्छा आगे कर सकते हैं तो बच्चे बार बार स्कूल ने जा पाते लें ने बॉलाइस करें और इնहयर के जर्रत हो तो बिलकुल एं इनहयर डरे ना की मेरा बच्चा इनहयर का आदीर जाएगा उसको आगे दिनना पढ़ जाएगा प्रावलम और सब्सक्राइब बिलकुल ना सोचें जो आपको द missionary करें नोक्सब जैसे इनहयर का आपने बता तो क्या ऐसा भी होता है कि एक बार इन्हेलर की हैबिट पर जाए तो वो लाइफ लॉंग इन्हेलर यूज करना पड़ता है। यह डिपेंड करता है कि अस्थमा आपको किस एज में हुआ है। था आउ ने एक डॉक अमें में ट्रश अर पर जाएं परπό्सखेम इन्हेलर आउट मैं फोर्ड बार घालर यसंद्र बॉर थे जाड़ होरा धानई इस्हां हो ट्रश आपलग उस परिंदंदमे हो जाड़ा जाद हमें लाइफ आपका उत्वर टाइप नु में जाएग मांने म में प्रियोटाइब के होती है एक होता है को अस्थमा को चलना जो की आपके डोज को मतलब आस्तमा को कन्त्रोल मेडिसी ने बुलते हैं रिदीय के शनले मेडिसीन जिए चीज़े केर करनी है अस्त्मा से जो बच्चे जूच रहे हैं या जिनके बच्चों को अस्त्मा होने के चांसिस आपको दिखाई दे रहे हैं तो मुझे लगता है मैल इस तरह ने अपने काफी उनको हेल्प रही होगी इस प्रोग्राम को सुन कर डॉक सरफ जिसे अस्त तो क्या यह बहुता है कि फिरों बदलते मौसम में होती है या अस्तिमा के साथ विशे एक आटोपी बोलते हैं आसको देजिश यह उति होती है ऐन्स अवा इन राइने जाटव को एक इस विए फैमिली आशीची भी होती है और उसके साथ रॉपल्म्स टाइन नोज चीजें ह कि अपका बाढ़ी की दिन्हेंज का मुश्चिन क्रीम जाएंग़ ऐला कर इसको रेंखनी अपकी ना चाहिए कि अब का अब का इपका बडाय होता है इसको दैमेगोने के चांसे स्याथ होते हैं और एक पार अगर skin dermatitis हो गया, skin damage हो गया, तो infection होने के chances होते हैं तो मेरा यह कहना है कि आप इस बदलते हैं उसे अपने skill का प्रोपर ध्यान रखें अच्छा मुस्याराइजिंग क्रीम या कुछ चीजी चीजी यूज करें जो आपके बजट में आता हो गया तो क्या ऐसे में water intake भी बढ़ाना चाहिए? वाटर इंटेक वाटर तो सबसे important है तो hydration तो आपको maintain रखना ही है मैं यह नहीं बोलूँगा क्या पांच लीटर पीने लग जाओ लेकिन इतना पानी पियो कि इतना जोरी हो से जी अपनी सकिन को dryness से बचाने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप अपनी बोडी को dehydrated रखें और ताकि आपकी सकिन dry ना हो और खास दोर पर बदलते मौसम में यह ध्यान रखना और भी ज़्यादा जरूरी है आपकी सब हमने अपने पूरे प्रोग्राम में कई बार आपनी छोटे बच्चों की बात की खास दोर पर इन्फेंट्स की जो बिल्कुल बहुत छोटे बच्चे हैं जो जनोंने अभी इस दुनिया में खदम रखा है हम यह कह सकते हैं तो वो बच्चे जो इस पार पहली बार सर्दी से गुजर रहे हैं तो उनके लिए आप क्या टिप्स देना चाहेंगे उससे चोटे बच्चों के लिए मैं यही टिप्स देना चाहता हूँ कि उनका सबसे पहले तो प्रोपर बॉडी टेंपरेचर नॉमल रखें प्रोपर कपड़े पिनाने हैं चाहे जुराब हो या सौक्स हो गलब्स हो टोपी हो चुछ भी पिनाना है जैसे बच्चे गरम रहें कोई भी बोडी पार जो एक्स्टिमिटी होती हाथ पर खुले नहीं होने चाहिए उससे बोडी टेंपरेचर लॉस होता है उससे बच्च थंडे पड़ जाते हैं तो उस कंडिशन में उनको बढ़ सकती है दूसरा बच्चे का हमें वही स्किन का ध्यान देना है वो ट्राइन आओ अच्छे से मसाज करना चाहिए उसका जो मारा रूम का टेंपरेचर प्रोपर होना चाहिए ताकि बच्चों को ठंड ना लगे चा आँ अच्छान खास और पे जो नए ने परेंट्स बने है न वो जरूर सुन लिजए तो ने बच्चों को पसीन आ रहा है और आप कपड़े पर कपड़े पिना या भी गलत है जादा होना चाहिए बहुत जादा नहीं होना चाहिए जितनी जरूरत है तो अपी आपने हीट हीटर की बात की तो क्या चोटे बच्चों के लिए हीटर सेफ होता है यह नहीं बता सकते हैं तो तुम टेपरेचर रखना चाहिए जाद दूर रखो आप जीजए हीटर तो थोड़ा ड्राइनेस करता है ने जल मिकोसा ड्राइ हो जाते हैं उसे प्रॉल्म हो सकती है तो मैं जिसके बजट में जो आए जो हीटर रख सकते हैं हीटर रखे हैं आज कल और भी ज्यादा हो आगे हैं इसी भी एप्लाइंस को यूज करें सेफली उसकरें वाइजली उसकरें बंद कर दें बिलकुर रेगुलर बेस के उपर उसे उसे कपड़े प्रॉपर ली पहनें आप क्लोधिंग भी होनी शाहिए और आप गरम पानी से आपको यूज करना चाहिए बच्चों का जैसे बच्चों नेजल ब्लॉक काफी होता है तो में नेजो क्लियर ड्रॉप आता है सलाइन ड्रॉप से उन आग में डलके अगर अप क्लियर करोगे तो आपको बच्चा फीड क होना चाहिए कि उसमें सारे वेक्सिंस बहुत इंपोर्टेंट है जो गौर्वर्मेंट ऑफ इंडिया ने किये हुए हैं अब वो आपको लगाना चाहिए हर जेगा फ्री लगता है तो हमारे डॉक्साब ने बहुत अच्छी बाते हमें बता रहे हैं खास्तावर पे जिनके चोटे बच्ची हैं उनके लिए बहुत अच्छे टिप्स दिये हैं कि आपको किस तरह से उन्हें उनकी पहली सर्दी में अच्छी तरह से उनका ख्याल रखना है और इस समय रॉक्साब का ख्याल रखते वे मुझे एक गीत याद आ रहा है एक और चीज बताएगे जैसे ज अच्छे जल्दी बिमार होते ने हैं वो इंफेक्शन दूसरों से कर थे हैं विए बिल्कुल जाहिए आप गन्ने हाथ से चुर एऊ उसको उसको इससे बिए बच्चे को रिखना हो सकता या आपको कोल्ड है तो हो जाएगा तो पहले हम यह पूछ ना चाहिए मदर को आप से जूच रही है तो सबसे पहले आप अपना इलाज कीजिए और तब ही आपका बच्चा बिलकुल स्वस्त रहेगा आप सुन रहे हैं विशेश फोन इनकारिक्रम रेडियो डॉक्टर जी हमारे भी उडने का यान की जाने का बग बहुत नर्जे का पहुंचा है लेकिन इससे पहले की हम जाएं है डॉक्ट साब एक मैसेज हम तक पहुंचा है लिखने वाले है आदिल कमर लिख रहे हैं पूछ रहे हैं कि ठंड में पसली चलने लगती है उसका कोई इलाज बताइए दंड में पसली चल रहे है इसका मुश्च को मन-खौस तो निमॉर्मया या कोई सांस की प्रॉब्लम होगी चाईवास्तमा हो निमॉनिया हो पाफा करना है कि निमॉनिया है या नहीं आप दोक्तर को दिखाना पसली चलना नॉर्मल नहीं होता तो आदिल जी ध्यान रखेगा पसली चलना नॉर्मल नहीं होता है अब डॉक्ट पोसन कंसर्ट के डॉक्साब जैसे अभी हम लोग बात कर रहे थी ठंड के दिनों में डायरिया भी एक समस्या हो जाती है छोटे बच्चों में तो थोड़ा सा इसके बारे में बताए अच्छ एंटिबाइटिक का यूज नहीं करना होता है तो वहां में सिर्फ कुछ सप्लिमेंट्स लेने होते हैं या पिर जिंक को देना होता है या और कुछ प्रोबायोटिक वगरा यूज करते हैं वह देना है पाँ साल से उपर के बच्चों में एंटिबाइटिक यूज कर सकते ह और यह देखना है चोटे बच्चों में जो एंटिबाइटिक उसकरना उसमें में डिसेंटरी प्रॉब्लम हो जैसे कि बलड आ रहा हो इस चूल में तो वहाम एंटिबाइटिक देते हैं मैं यह मैसेज दिना चाहता हूँ कि पांस साल तक के बच्चों को बिना डॉक्टर के सजेशन के आप एंटिबाइटिक लूज मोशन में ना दे क्योंकि उससे डैरिया और बढ़ सकता है मेरा मेन गोल यह था बताना लिसनर्स को वक्त हमारे पास थोड़ा बच्चा है और इस पूरे प्रोग्राम का एक मैं वाइंड अप चाहूंगी कि जो लिसनर्स हमारे साथ बाद में जुड़े और उनके साथ भी उनके घर में कोई बच्चा इस तरह की प्रॉब्लम से जूच रहा है जो कॉमन हेल्फ प्रॉब्लम से होती है बदलते हुए मौसम में तो आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगे लिसनर्स को यह पताना चाहता हूं यहां से कि जो सांस की बीमारे की प्रॉब्लम है उसमें जिसे कॉमन कोल्ड या कॉफ कोल्ड है उसमें आप छोटी मुटी दबायां लेके ठीक कर लें लेकिन अगर आपको लगता है कि सांस की प्रॉब्लम बढ़ रही है या पसलियां च चोड़ दिया है तो उस कंडिशन में भी आपको डॉक्टर के पास इमिलिटी जाना है वेक्सिनिशन प्रॉपर टाइम पेर करना है आपको हर बच्चे का जो इस ग्रूप है उससे भी आपको विमारी से लगने में काफी वो मदद मिलती है तीसरा ये है आपको हैड्रेशन प खाना पीना के लाएं ये आपके लिए बेहतर रहे है आज डॉक्स आपने इतनी अच्छी अच्छी बाते बताई हमारे साथ जूड़े थे डॉक्टर रोशन कुमाल चाइड स्पेशलिस्ट और आज बच्चों में बदलते हुए मौसम में किस तरह सम उनके स्वास्ते का ध दिहान रखते हैं इसके उपर बताया सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद अब ही आप आकाशवानी दिल्ली से विशेश फोनिन कारुक्रम रेडियो डॉक्टर सुन रहे थे कारुक्रम की प्रस्तुत करता थी शालिनी मित्तल